Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक मफलर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, बहुत ज़्यादा सुंदर मफलर है। देखिए फ्रेंड्स, इस मफलर को बनाने के लिए आपको मोटी सिलाई की ज़रूरत होगी। जैसे देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे पास छः नंबर की सिलाई है। इससे भी मोटी सिलाई अगर आपके पास होगी तो और भी बेटर आपका ये मफलर बन के रेडी होगा। ठीक है, आप इसको पाँच नंबर में भी बुन सकते हैं, चार नंबर की सिलाई में भी बुन सकते हैं। देखिए इस वाले मफलर में मैंने थर्टी फंदे लिए हैं। अगर आपको इससे चौड़ा बनाना है तो आप इसमें एक दो फंदे और एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हैं। और देखिए इसमें मैंने टेसल्स लगाए हैं, ये देखिए इस तरीके से। और देखिए फ्रेंड्स, जो इसकी लेंथ है ये पौने दो मीटर के करीब है, ठीक है। और लेंथ आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, बड़ा छोटा। और देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और देखिए बहुत सॉफ्ट बन के रेडी होता है। और फ्रेंड्स ये 200 ग्राम में आपका इजीली बन के रेडी हो जाएगा। ये देखिए लुक वाइज बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इस धागे में बना के दिखाऊंगी। देखिए छोटा सा पार्ट बना के दिखाऊंगी कि कैसे बनाना है। देखिए सबसे पहले मैंने इसमें ट्वेंटी फंदे लिए हैं और देखिए दोनों सिलाई में मैंने ये फंदे डाले हैं। और देखिए ये सिलाई, ये देखिए सिक्स नंबर की सिलाई है हमारी, ठीक है। अब देखिए आपको जो फंदे हैं वो ढीले डालने हैं, बिल्कुल इस तरीके से ढीले डालेंगे, ठीक है। अब देखिए ये हमारी फर्स्ट रो है। देखिए फ्रेंड्स, मेरी फर्स्ट रो उल्टी बुन के रेडी होगी। देखिए पहली रो मैं इस तरीके से बुन लूँगी। ये बैक साइड है, देखिए बैक और फ्रंट दोनों सेम ही है इसमें, लेकिन ये पहली रो है तो मैं इसे उल्टा बुन के रेडी करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए अब हमें क्या करना है, देखिए पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए जैसे बुनते हैं, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए सेकंड हमें क्या करना है, जैसे हम नॉर्मल सीधा ऐसे बुनते हैं, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से डालना है, नीचे डालेंगे हम ऐसे, और एक फंदा सीधा बुनेंगे ऐसे, और ये धागा आगे करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा बैक करेंगे। ये देखिए सीधा हमें यहाँ से डालना है, ये ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। नीचे वाले होल से डालना है ऐसे सीधा, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा, फिर धागा बैक करेंगे। ये देखिए सीधा यहाँ से ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमारी ये पूरी रो कंप्लीट होगी। एक उल्टा एक सीधा बनाना है और सीधा हमें यहाँ से बन डालना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए। देखिए फ्रेंड्स, जैसे हमारा लास्ट फंदा सीधा आया तो हमें देखिए फिर यहाँ देखिए इस तरीके से यहाँ से डालना है, ठीक है। हमें इसे इस तरीके से बुनना है, वरना अगर आप यहीं बुनेंगे तो फिर टाइट हो जाएगा, इसलिए एक रो नीचे से ऐसे ही बुनना है, ऐसे ऐसे, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। और ये इस तरीके से हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए हमारी बैक साइड आ गई है। देखिए फ्रेंड्स, ये बैक साइड और राइट साइड दोनों, देखिए ये दोनों साइड सेम है। ये देखिए इधर भी सेम है और इधर भी सेम है। तो आप देखिए हमें क्या करना है, जो हमारा आगे सीधा था ये बैक में उल्टा हो जाएगा। ये देखिए जो फर्स्ट वाला फंदा है ये हमारा उल्टा हो जाएगा, फिर हम धागा बैक करेंगे और जो हमारा राइट साइड में उल्टा था ये सीधा हो जाएगा। देखिए सीधा हमें फिर से ये देखिए एक रो नीचे डाल के बुनना है। ये देखिए बस हमारी ये इसी तरीके से बुना जाएगा। देखिए एक उल्टा बुनेंगे, धागा बैक करेंगे और ये देखिए यहाँ से सीधा डालेंगे। ये देखिए इसी तरीके से हमें इसकी लेंथ कंप्लीट करनी है। ये देखिए सीधा बस हमें यहाँ डालना है, एक उल्टा धागा बैक और सीधा हमें ऐसे डालना है। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें इसकी लेंथ कंप्लीट करनी है। देखिए फ्रेंड्स मैंने इतनी लेंथ बना के कंप्लीट की है। देखिए आपको जितना लंबा इसको चाहिए उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये बनाया है। अब देखिए हमें क्या करना है, बैक साइड से हमें इसके फंदे घटाने हैं। और देखिए फ्रेंड्स फंदे हमें दो का एक दो का एक करके घटाने हैं ऐसे। ये देखिए दो का एक, फिर ये फंदा आएगा, फिर इसे लेफ्ट नीडल में डाल के फिर से दो का एक। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें ये फंदे घटाने हैं। और देखिए फंदे जितने ढीले हमने यहाँ डाले थे उतने ही ढीले हमें इधर घटाने हैं, ठीक है। क्योंकि ये मफलर है तो फंदे आप जितने ढीले घटाएंगे उतना सही रहेगा इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम ये सारे फंदे घटा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने ये सारे फंदे घटा लिए। और अब हमें क्या करना है, ये इसे हम कट कर लेंगे कैंची की हेल्प से और यहाँ पे हम नोट लगा लेंगे साइड में इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमने नोट लगा ली। और देखिए फ्रेंड्स इस तरीके का हमारा ये मफलर बन के रेडी हुआ है। देखिए आप अपने हिसाब से इसका लेंथ बनाएंगे, ठीक है। ये सिर्फ दिखाने के लिए मैंने आपको इतना बनाया है। और देखिए अब हमारा ये इस तरीके का हो रहा है, हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स अब हम टसल्स बनाएंगे। तो देखिए आपको जितनी लेंथ चाहिए, ठीक है। मैं आपको छः, मैं छः इंच का बना रही हूँ इसे, ठीक है। ये छः इंच हो गया, तो छः इंच में आप इसे इस तरीके से ये देखिए ऐसे करेंगे और ये देखिए इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। आपको जितनी मोटा इसका टसल चाहिए आप उस हिसाब से कर सकते हैं। देखिए मैंने छः इंच में इसे चार बार, पाँच और छः बार, देखिए फ्रेंड्स छः बार मैंने इसे फोल्ड कर लिया ऐसे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लिया और अब हम इसे यहाँ से कट कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए छः, छः इंच का है और छः बार फोल्ड किया है। अब हम इस, इसे इस तरीके से डबल करेंगे, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से छः, जैसे आपको ये छोटा लग रहा है तो आप बड़ा कर सकते हैं, ऐसे हमें करना है। उसके बाद हमें इसे जॉइंट करना है। देखिए जॉइंट करने के लिए हमें क्या करना है, हमें एक क्रोशिया की हेल्प से इसे जॉइंट करेंगे। देखिए जैसे ये है तो जहाँ जहाँ आपको लगाना है, देखिए फ्रेंड्स ये आप चाहें तो ये लाइन में लगा सकते हैं, आप चाहे जो बीच में लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे लाइन्स में ही लगाऊंगी। देखिए तो ये देखिए ये जो लाइन है यहाँ से हमें इस तरीके से देखिए ये क्रोशिया हम ऐसे डालेंगे ये लाइन से, और उसके बाद ये देखिए इसे ऐसे पकड़ेंगे हम सेंटर से और इन्हें हमें इस तरीके से बैक साइड को खींचना है ऐसे।
ऐसे खींचेंगे, ये देखिए, ठीक है। और उसके बाद देखिए इससे भी आप इसे निकाल सकते हैं, अगर आपको ऐसे थोड़ा टफ लगता है तो आप ये देखिए इस तरीके से इसे, ये देखिए ऐसे खोल के इन सारों को इसके अंदर से ऐसे निकालेंगे, ये देखिए, ठीक है। इस तरीके से हम ये निकालेंगे और ये देखिए इस तरीके से हम इसे, ये देखिए इस तरीके से कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके का लग गया है, ये देखिए, ठीक है। ये हमारा राइट साइड है, तो ये देखिए इस तरीके का हो गया, ये देखिए। अब ऐसे ही हमें ये सारे टसल्स इसमें लगाने हैं। देखिए एक यहाँ लगा, एक यहाँ, एक यहाँ, इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स मैं आपको एक और लगा के दिखाती हूँ। देखिए आप इस तरीके से नाप लीजिए। देखिए फ्रेंड्स मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए एक बनाया, अगर आपको जब लगाना होगा तो आप एक साथ ये सारे बना सकते हैं। ये देखिए छः इंच है और इसे छः बार फोल्ड किया हमने। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए फ्रेंड्स छः बार हमने इसे फोल्ड कर लिया है ऐसे, ठीक है। आप इसे फोल्ड करते रहिए और इसके बीच बीच से आप ये पीस निकाल के फिर आप लगा सकते हैं, इससे आपको इजी लगेगा, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हो गया ये। अब इसे हम ऐसे डबल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स सेकंड टसल लगाने के लिए सेम ऐसे ही करना है आपको। ये देखिए ऐसे हम यहाँ से क्रोशिया डालेंगे, ठीक है, और ये सेंटर से हम इसे, इसे पकड़ेंगे ऐसे, ठीक है। उसके बाद हमें इसे इस तरीके से बैक साइड को लेके जाना है ऐसे, ये हो गया। और ये सेंटर से हमने इसे इस तरीके से खींचना है, ये देखिए ऐसे खींचेंगे। और उसके बाद देखिए इसे हमने बराबर करना है ऐसे। उसके बाद ये देखिए इस तरीके से इनके बीच से ये सारे हमें ऐसे निकालने हैं, ये देखिए। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारे ये टसल्स लग गए हैं, ठीक है। आपको ये इसकी लेंथ ज़्यादा चाहिए तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। ये सिर्फ मैंने आपको दिखाने के लिए इतना बना के रखा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ऐसे हम ये सारे लगा लेंगे दोनों साइड से। और उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए ऐसे रखेंगे हम इन्हें, ठीक है, ऐसे रखेंगे और इन्हें बिल्कुल बराबर करेंगे, ऐसे बराबर करेंगे। और उसके बाद हमें ये देखिए कैंची की हेल्प से ये इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है, ऐसे बिल्कुल बराबर काटने हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें इन्हें कट करना है। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये कट गए हैं और ये देखिए इस तरीके के ये बन के रेडी हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है ये। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने आपको दिखाने के लिए बनाया है, तो ये छोटे हैं, तो आइए आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए फिर उसके बाद ये, ये देखिए फ्रेंड्स इसमें मैंने बड़े बना के रखे हैं, ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। इस तरीके से आप इन्हें बना सकते हैं। ये देखिए ये टसल्स अगर आपको ज़्यादा मोटे चाहिए तो आप इसको ज़्यादा फोल्ड भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके के ये बन के रेडी हुआ है। देखिए आप बनाते जाएंगे तो वो इस तरीके से बन के रेडी होगा, जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है और विंटर सीजन के लिए ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। देखिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये मफलर का डिज़ाइन पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you.